रक्षाबंधन मुहूर्त 2024 आज सात घंटे उनतालीस मिनट तक रहेगा भद्रा का साया, जाने राखी बांधने का शुभ मुहूर्त। रक्षाबंधन शुभ मुहूर्त 2024 आज रक्षाबंधन है। इस बार रक्षाबंधन पर सात घंटे उनतालीस मिनट तक भद्रा काल रहेगा। लिहाजा आज राखी बांधने का शुभ मुहूर्त दोपहर एक दशमलव तीन दो बजे से शुरू होगा। ये चार दशमलव शून्य तीन बजे तक रहेगा। उसके बाद दूसरा शुभ मुहूर्त शाम को छह बजकर उनतालीस मिनट से रात आठ बजकर बावन मिनट तक रहेगा। महिमा जैन, झारखंड आज भाई बहन का सबसे बड़ा त्योहार रक्षाबंधन का पर्व है। इस बार रक्षाबंधन का त्योहार पर कई शुभ संयोगों का संगम हो रहा है। रक्षाबंधन के दिन सावन का आखिरी सोमवार है, श्रावण पूर्णिमा है। इसके साथ ही रक्षाबंधन पर सात घंटे उनतालीस मिनट तक भद्रा का साया रहेगा। रक्षाबंधन पर आज राखी बांधने का पहला शुभ मुहूर्त दोपहर एक दशमलव तीन दो बजे से चार दशमलव शून्य तीन बजे तक रहेगा। उसके बाद दूसरा शुभ मुहूर्त शाम को छह दशमलव तीन नौ बजे से आठ दशमलव पाँच दो बजे रहेगा। इस बार दो साल बाद रात के बजाय दिन में भी राखी बांधी जा सकेगी। इस बार तीस साल बाद राखी पर्व पर सूर्य और शनिदेव स्वराशि में रहेंगे। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार भाइयों को राखी बांधने के लिए बहनों को आज लंबा इंतजार करना होगा। इस बार रक्षाबंधन पर कई घंटों तक भद्रा का साया रहेगा। भद्रा का ये साया सुबह छह बज के पाँच मिनट बजे से लेकर दोपहर एक बज के बत्तीस मिनट तक रहेगा। शास्त्रों के अनुसार भद्रा काल राखी नहीं बांधी जा सकती। बहनें दोपहर एक दशमलव तीन दो बजे के बाद अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांध सकेगी। इस साल रक्षाबंधन पर सर्वार्थ सिद्धि योग, शोभन योग और रवि योग का भी शुभ संयोग बन रहा है। पहले भाई की आरती उतारें और फिर माथे पर तिलक लगाएं। भाई बहन के प्यार के सबसे बड़े त्योहार रक्षाबंधन पर बहनें अपने भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती हैं, तिलक लगाती हैं और उसकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। बदले में भाई अपनी बहन को आजीवन रक्षा का वचन देता है। भाई को राखी बांधने की यह परंपरा सदियों से चली आ रही है। ज्योतिषाचार्य अमित व्यास ने बताया, भाई को राखी बांधने से पहले उनकी आरती उतारें और फिर माथे पर तिलक लगाएं। राखी दाहिने हाथ में बांधना शुभ होता है। भाई के दाहिने हाथ में राखी बांधना शुभ होता है, क्योंकि दाहिने हाथ से किए गए कार्यों जैसे दान आदि को भगवान स्वीकार करते हैं। इसके बाद भाइयों को अपनी बहनों के पैर छूने चाहिए। इसके साथ ही इस दिन भाइयों की ओर से बहनों को कुछ उपहार देने का भी परंपरा है। मिसाल, रक्षाबंधन पर बहन ने दिया भाई को जिंदगी का अनमोल तोहफा। रक्षाबंधन 2024 भारतीय संस्कृति में रक्षाबंधन और भैया दूज भाई और बहन के पवित्र रिश्ते का अटूट पर्व है। बहन भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधकर उसकी लंबी उम्र की प्रार्थना करती है।
वही भाई बहन की रक्षा का वचन देता है। रक्षाबंधन 2024 फतेहपुर सीकर। भारतीय संस्कृति में रक्षाबंधन और भैया दूज भाई और बहन के पवित्र रिश्ते का अटूट पर्व है। बहन भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधकर उसकी लंबी उम्र की प्रार्थना करती है। वही भाई बहन की रक्षा का वचन देता है। रक्षा सूत्र के जरिए हर संकटकालीन स्थिति में बहन भी भाई के लिए सब कुछ न्यौछावर करने को तैयार रहती है। ऐसी ही मिसाल पेश की है एक बहन सुनीता देवी ने। कस्बे के मौलियों के मोहल्ले की निवासी शिक्षिका सुनीता बुडानिया ने भाई देवेंद्र बुडानिया को किडनी दान दी है। अभी दोनों का अहमदाबाद के सिविल अस्पताल में उपचार जारी है। सुनीता के पति सुरेंद्र सिंह भी शिक्षक है। मूलतः रामगढ़ उपखंड निवासी ठिमोली निवासी शिक्षक बीरबल बुडानिया ने बताया कि उन्होंने 2016 में पुत्र देवेंद्र बुडानिया को किडनी दी थी, लेकिन आठ साल बाद किडनी ने काम करना बंद कर दिया। इसके बाद देवेंद्र को दोबारा किडनी की आवश्यकता हुई, तब बहन सुनीता अपने भाई की जीवन रक्षा के लिए आगे आई। पति सुरेंद्र सिंह ने बताया कि शादी के बाद भी बेटी का पिता के कुल से रिश्ता खत्म नहीं होता, बल्कि वह पीहर और ससुराल के रिश्तों में सेतु का काम करती है। अपने भाई को किडनी देने की इच्छा बताई तो उन्होंने अपने परिजनों से बात कर उसे सहर्ष सहमति दे दी। इसके बाद किडनी दान की प्रक्रिया शुरू हुई, जो सफलतापूर्वक अंजाम तक पहुंच भी गई। मिसाल, रक्षाबंधन पर बहन ने दिया भाई को जिंदगी का अनमोल तोहफा। रक्षाबंधन 2024 भारतीय संस्कृति में रक्षाबंधन और भैया दूज भाई और बहन के पवित्र रिश्ते का अटूट पर्व है। बहन भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधकर उसकी लंबी उम्र की प्रार्थना करती है। वही भाई बहन की रक्षा का वचन देता है। रक्षाबंधन 2024 फतेहपुर सीकर। भारतीय संस्कृति में रक्षाबंधन और भैया दूज भाई और बहन के पवित्र रिश्ते का अटूट पर्व है। बहन भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधकर उसकी लंबी उम्र की प्रार्थना करती है। वही भाई बहन की रक्षा का वचन देता है। रक्षा सूत्र के जरिए हर संकटकालीन स्थिति में बहन भी भाई के लिए सब कुछ न्यौछावर करने को तैयार रहती है। ऐसी ही मिसाल पेश की है एक बहन सुनीता देवी ने। कस्बे के मौलियों के मोहल्ले की निवासी शिक्षिका सुनीता बुडानिया ने भाई देवेंद्र बुडानिया को किडनी दान दी है। अभी दोनों का अहमदाबाद के सिविल अस्पताल में उपचार जारी है। सुनीता के पति सुरेंद्र सिंह भी शिक्षक है। मूलतः रामगढ़ उपखंड निवासी ठिमोली निवासी शिक्षक बीरबल बुडानिया ने बताया कि उन्होंने 2016 में पुत्र देवेंद्र बुडानिया को किडनी दी थी, लेकिन आठ साल बाद किडनी ने काम करना बंद कर दिया। इसके बाद देवेंद्र को दोबारा किडनी की आवश्यकता हुई, तब बहन सुनीता अपने भाई की जीवन रक्षा के लिए आगे आई। पति सुरेंद्र सिंह ने बताया कि शादी के बाद भी बेटी का पिता के कुल से रिश्ता खत्म नहीं होता, बल्कि वह पीहर और ससुराल के रिश्तों में सेतु का काम करती है। अपने भाई को किडनी देने की इच्छा बताई तो उन्होंने अपने परिजनों से बात कर उसे सहर्ष सहमति दे दी। इसके बाद किडनी दान की प्रक्रिया शुरू हुई, जो सफलतापूर्वक अंजाम तक पहुंच भी गई।